shri Guru Granth Sahib पढ़ हंसो महला तीजा। मनुआ दै दिस दावदा, अहो कैसे हरि गुण गावे, इंद्री व्यापी रही अधिकाई, कामो क्रोधो नित सतावे। वाहो वाहो सहजे गुण रविजे, राम नामो इसो जुग मई दुर्लभ है, गुरमति हरि रसु पीजे। वह मनुष्य परमात्मा हरि का गुण स्तवन नहीं कर सकता जिसका नीच मन इधर उधर भटकता फिरता। मनुआ दे दिस दावदा, अहो कैसे हरि गुण गावे। जिसका मन इधर उधर भागता है, दसों दिशाओं में भटकता है, वो हरि का नाम नहीं ले सकता। जिस पर काम वासना प्रभाव जमाए रहती है, जिसे काम सताता रहता है और क्रोध दुखी करता रहता है। इंद्री व्यापी रही अधिकाई, कामो क्रोधु नित्य सतावे। वाहु वाहु सहजे गुण रविजे, राम नामो इस जुग में दुर्लभ है, गुरमति हरि रस पीजे। हे भाई, आत्मिक रूप से स्थिर होकर ही परमात्मा के गुणों की स्तुति की जा सकती है। मनुष्य जन्म में परमात्मा हरि का नाम एक दुर्लभ वस्तु है। गुरु की शिक्षा पर चलकर ही परमात्मा हरि के नाम का रसपान किया जा सकता है। राम नामो इसु जुग में दुर्लभ है, गुरमत हरि रस पीजे। शब्द चीनी मनु निर्मल होवे, ता हरि के गुण गावे। गुरमति आपी आपु पछाने, ता निज करी वासा पावे। हे भाई, जब गुरु के ज्ञान द्वारा मनुष्य का मन पवित्र हो जाता है, तब भी वह परमात्मा हरि का, परमात्मा राम की गुण स्तुति के गीत गाता है। जब मनुष्य गुरु के उपदेश को स्वीकार करके अपने आत्मिक जीवन की छानबीन करता है, तब वह परमात्मा हरि के चरणों में जगह प्राप्त कर लेता है। गुरमति आपे आपू पछाने, ता निज करी वासा पावे। ऐ मन मेरे सदा रंगी राते, सदा हरि के गुण गाऊं। हरि निर्मलो सदा सुखदाता, मणि चिंदिया फल पाऊं। हे मन, हमेशा परमात्मा के रंग में रंग आ रहा है। परमात्मा हरि सदा पवित्र है, सुखदायक है। उसकी गुण स्तुति करने से मनवांछित फल प्राप्त कर सकोगे। हरि निर्मलो सदा सुखदाता, मणि चिंदिया फल पाऊं। हम नीच से उत्तम पए हरि की सरनाई, पाथरू डुबदा काढ़ी लिया साची वड्याई। हे भाई, परमात्मा हरि का शरणागत होने से हम जीव अधम से उत्तम बन जाते हैं।
परमात्मा हरि प्रस्तर मना मनुष्य को भी डूबने से उभार लेता है और हमेशा रहने वाली प्रतिष्ठा देता है। पाथरू डुबदा काढी लिया साची वड्याई, विखु से अमृत गए गुरमति बुद्धि पाई, अकु परमल पे अंतरी वासना वसाई। जो मनुष्य गुरु की शिक्षा पर चल करके सुबुद्धि प्राप्त कर लेते हैं, वे मानो विष से अमृत बन जाते हैं, वे आग से चंदन बन जाते हैं और उनमें आत्मिक जीवन की सुगंधी आ जाती है। विख से अमृत पे गुरमति बुद्धि पाई, अकु परमल पे अंतरी वासना वसाई। मानस जन्म दुर्लभ है, जग में खटिया आई, पूरे पागी गुरमुख सतगुर मिले, हरि नामो त्याई। हे भाई, मनुष्य जन्म बड़ी कठिनाई से मिलता है। दुनिया में आकर के उसी के द्वारा कुछ प्राप्त किया जानो जिसे पूर्ण भाग्य द्वारा सतगुरु मिल जाता है और जो परमात्मा हरि का नाम स्मरण करता है। पूरे भागी सतगुर मिले हरि नाम ते आई, मन मुख भुल्ले विखू लगे अहिला जन्म पवाया, हरि का नामो सदा सुख सागरो साचा शब्द न पाया। स्वेच्छाचारी मनुष्य कुमारगामी हुए रहते हैं, विकारों के विषय में मस्त रहते हैं और बहुमूल्य मनुष्य जन्म गवा लेते हैं। सदा ही सुखों से भरपूर हरि नाम उन्हें पसंद नहीं आता और सत्य स्वरूप हरि की गुण स्तुति वाला गुरु का उपदेश उन्हें श्रेष्ठ कर नहीं लगता। हरि का नामो सदा सुख सागरो साचा शब्दों ना पाया, मुखों हरि हरि सब को करे विरले हृदय वसाया, नानक जिनके हृदय वसिया मोख मुक्ति तिन्ना पाया। हे भाई जी, मुख द्वारा जो हर एक मनुष्य परमात्मा हरि का नाम लेता है, लेकिन अपने हृदय में किसी विरले व्यक्ति ने ही हरि नाम बसाया। नानक जी का कथन है कि जिन मनुष्यों के हृदय में परमात्मा हरि का नाम आके टिक जाता है, वे मनुष्य विकारों से मुक्ति प्राप्त कर लेते। मुखों हरि हरि सबको को करे बिरले हृदय वसाया, नानक जिनके हृदय वसिया मोख मुक्ति तिन्ना पाया। बड़ हंसू महला पहला छंत।
एक ओंकार सतगुर प्रसादी। काया कूड़ी बिगाड़ी काहे नाइए, नाता सो परवानो सच्चू कमाइए। जब साच अंदरी होई साचा, तामी सच्चा पाइए। लिखे बांझू सुरती नाई, बोली बोली गवाइए। जिथे जाई बइये भला कहिए, सुरती शब्द लिखाइए। काया कूड़ी बिगाड़ी काहे नाइए। शरीर को माया मोह में विकृत करके स्नान करने का कोई लाभ नहीं है। अगर मन में मोह माया भरी है तो स्नान करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि वही मनुष्य नहाया हुआ है, वही परमात्मा हरि की सेवा में स्वीकृत है, जो हमेशा प्रभु हरि के नाम स्मरण की साधना करता है। नाता सो परवानो सच्चू कमाइए, जब साच अंदरी होई साचा, तामी सच्चा पाइए। जब सत्य स्वरूप प्रभु के चरणों में रह करके जीव प्रभु से एकाकार हो जाता है, तब सत्य स्वरूप परमात्मा हरि उसे मिल जाता है। लेकिन प्रभु हरि के हुक्म के बिना मनुष्य की सुरती उदात नहीं हो सकती। केवल मात्र मौखिक बातें में से तो आत्मिक जीवन और अधिक विकृत होता है। जहां भी जाकर बैठे प्रभु हरि की गुण स्तुति करनी चाहिए। अपनी सुरती में प्रभु की गुण स्तुति की बाणी अंकित रखनी चाहिए, नहीं तो माया के मुंह में हृदय को मैला करने तीर्थ स्थान का क्या लाभ। जिथे जाई बइये भला कहिए, सुरती सदो लिखाइए, काया कूड़ी बिगाड़ी काहे नाइए। ता मैं कहा कहनू जा तुझे कहाइए, अमृत हरि का नामू मेरे मन पाया, नामू मिठा मनी लागा दुखी डेरा डाया, सुखू मन में आई वसिया जामी ते फरमाया, नदरी तुदु अरदासी मेरी जिन्नी आपू पाया, तामे कहमे कहना जा तुझे काया। लेकिन हे प्रभु जी, हे हरि जी, मैं तभी तुम्हारी गुण स्तुति कर सकता हूं जब तुम आप प्रेरित करते हो। प्रभु कृपा द्वारा आत्मिक जीवन देने वाला प्रभु हरि नाम मुझे हृदय में भला लग भला लग सकता है। जब प्रभु का नाम मन में मीठा लगता है, तब दुख ने अपना डेरा उठाया समझो। हे प्रभु जी, जब तुमने हुक्म किया तब आत्मिक आनंद मेरे भीतर आ बसता है।
जिस प्रभु हरि ने स्वयं ही अपने आप को प्रकट किया है, इसलिए जब तुम प्रेरित करते हो तब भी मैं तुम्हारी गुण स्तुति करता हूँ। मेरी तो तुम्हारे द्वार पर प्रार्थना ही होती है, कृपा दृष्टि तो तुम आप ही करते हो। नदरी तुदो अरदासी मेरी जिन्नी आपो पाया, तामे किया कहनू जा तुझे काया। वारी खसम कढाए कितु कमावना, मंदा किसे न आखी झगड़ा पावना, ना पाई झगड़ा स्वामी सेती आपी आपू वसावना। जिसू नारी संगति करी सरीकी जाई किया रुआवना, जो दे सहना मन ही कहना आखी नहीं बावना, वारी खसमो कढाए कीतु कमावना। जीवों के कर्म के अनुसार हरिपति प्रभु प्रत्येक जीव को मनुष्य जन्म की बारी देता है। इसलिए पूर्व कृत कर्मों का परिणाम समझ करके किसी मनुष्य को बुरा बुरा कह करके झगड़ा नहीं करना चाहिए। वारी खसमों कढाए कितु कमावना, मंदा किसे न आखी झगड़ा पावना, ना पाई झगड़ा स्वामी सेती आपी आपू वावना। इस प्रकार तो अपने आप को आप ही बर्बाद करना है। मालिक प्रभु से झगड़ा नहीं करना चाहिए। किसी नीच मनुष्य की निंदा नहीं करनी चाहिए। परमात्मा के साथ झगड़ा करना है, उसकी निंदा करना, क्योंकि सब कुछ ईश्वर इच्छा के अनुसार घटित होता है। जिस मालिक के सहारे हमें हमेशा जीना है, उसके साथ बराबरी करके बाद में उसी के पास जाकर के प्रार्थना करने का कोई लाभ नहीं है। परमात्मा हरि जो देता है उसे सहज से सहना चाहिए, गिला शिकवा नहीं करना चाहिए। गिला शिकवा करके व्यर्थ झगड़ा नहीं करना चाहिए। वास्तव में हमारे कृत कर्मों के अनुसार हरिपति प्रभु हमें मनुष्य जन्म की बारी देता है। जो दई सहना मन्नी कहना आखी नहीं बावना, वारी खसम कढाए कीतु कमावना। सब उपाय नु आपी आपे नदरी करे, कौड़ा कोई ना मांगे मिठा सब मांगे। सब कोई मिठा मांगी देखे, खसम भावे सो करे। किछ पुन्नी दान अनेक करनी, नाम तुली ना समसरे। नानका जिन नामू मिलिया कर्मू होया तुरी कदे, सब उपाय नु आपी आपे नदरी करे।
सारी सृष्टि परमात्मा द्वारा उत्पादित है। मैं आप ही हर एक जीव पर कृपा दृष्टि करता है। सब उपाय नु आप ही आपे नदरी करे। परमात्मा से कड़वी चीज कोई नहीं मांगता। हर एक जीव मीठी तथा सुखदायक चीजें ही मांगता है। कोड़ा कोई ना मांगे, मीठा सब मांगे। लेकिन पति प्रभु वही कुछ करता है जो उसे उचित लगता है। जीव दान पुण्य करते हैं, ऐसे दान पुण्य के समान ही दूसरे और भी धार्मिक कार्य करते हैं, लेकिन परमात्मा हरि के नाम के बराबर कोई यत्न नहीं है। सब कोई मिठा मांगे, खसम पावे सो करे, किछु पुण्य दान अनेक करनी, नाम तुली न समसरे। नाम की कोई बराबरी नहीं है। हे नानक जी, जिन व्यक्तियों पर मूलतः प्रभु कृपा होती है, उन्हें ही हरि नाम की देन मिलती है। ये सारा जगत प्रभु ने आप उत्पन्न किया है और वह आप ही सब पर कृपा दृष्टि करता है। नानका जिन नामों मिलिया, कर्मों होया तुरी कदे, सब उपाय नु आपी आपे नदरी करे। वड़ हंसो महला पहला, करूं दया तेरा नामो बखाना, सब उपाइये आपी आपे सर्व समाना, सर्वे समाना आपी तू है, उपाई धंधे लाया, इक्की तुझ ही किए राजे, इक ना भिख पवाया, लोभ मोह तुझ किया मिठा, ए तो परमी पुलाना, सद दया करूं अपनी, तामी नामो बखाना। हे प्रभु जी, कृपा करो, मैं तुम्हारा नाम स्मरण कर सकूं। तुमने सारी सृष्टि आप उत्पन्न की है और समस्त जीवों के में आप ही व्यापक हो। करू दया मेरा नामो बखाना, सब उपाये अपी आपे सर्व समाना। तुम आप ही जीवों में समाये हुए हो और सृष्टि को पैदा करके तुमने स्वयं ही माया की भाग दौड़ में लगाया हुआ है। कितने जीवों को तुमने आप राजा बना दिया है और कितने ही जीवों को भिक्षा मांगने के लिए द्वार द्वार घुमा रहे। एक ही तुम्हें किए राजे, एक ना भिख पवाया, लोभ मोह तुझ किया मिठा, एतु पर में पुलाना। हे प्रभु जी, तुमने लोभ और मोह को मीठा बना दिया। जगत इस दुविधा में पड़ करके कुमारगामी हो गया है। यदि तुम कृपा करते रहो तभी मैं तुम्हारा नाम स्मरण कर सकता हूं।
सदा दया करूँ अपनी तामी नामो बखाना। नामो तेरा है साचा, सदा मैं मन पाना। दुख गया सुख आई समाना, गावनी सुरी नर सुगड़ सुजाना। सुर नर सुगड़ सुजान गावी, जो तेरे मनी पावे। माया मोहे चेती नाई, अहिला जन्म गवावे। इक्की मोड़ मुगद ना चेती, मूले जो आया तिसे जाना। नामो तेरा सदा सच्चा सोई, मैं मनी पाना। हे प्रभु जी, तुम्हारा नाम सत्य स्वरूप है। तुम्हारा नाम मुझे मन में प्यारा लगता है। जो मनुष्य तुम्हारा नाम स्मरण करता है, उसका दुख मिट जाता है और आत्मिक आनंद उसके भीतर टिक जाता है। सौभाग्यशाली बुद्धिमान मनुष्य तेरी गुण स्तुति के गीत गाते रहते हैं। हे प्रभु जी, जो व्यक्ति तुझे प्यारे लगते हैं, वे सौभाग्यशाली बुद्धिमान तुम्हारे गीत गाते हैं। लेकिन जो मनुष्य माया में आबद्ध हैं, वे तुम्हें स्मरण नहीं करते और वे अपना अमूल्य जन्म गवा लेते हैं। ऐसे अनेक मूर्ख मनुष्य हैं जो तुम्हें स्मरण नहीं करते। वे ये नहीं समझते कि जो जगत में उत्पन्न हुआ है उसे अवश्य चले जाना है। हे प्रभु जी, तुम्हारा नाम ही सत्य स्वरूप है, तुम्हारा नाम ही मुझे मन में प्यारा लग रहा है। नामो तेरा सदा साचा सोई, मैं मनी पाना। तेरा बख्त सुहावा अमृत तेरी बाणी, सेवक सेवी पाऊँ करी लागा साज परानी। साऊ पुरानी तिन्ना लागा जिन्नी अमृत पाया, नामी तेरे जोई राते नित चढ़ी सवाया। इको कर्मो धर्मो ना होई, संजमो जामी ना एक पछानो। बख्तो सुहावा सद तेरा अमृत तेरी बानी। हे प्रभु जी, तुम्हारी गुण स्तुति की वाणी अमृत है। वह समय अत्यंत सुहावना लगता है जब तुम्हारा नाम स्मरण किया जाता है। तेरा वक्त सुहावा अमृत तेरी बाणी, सेवक सेवी पाऊ करी लगा पाऊ पुरानी। जिन व्यक्तियों को तुम्हारे नाम में आनंद महसूस होता है, वह सेवक प्रेम पूर्वक तुम्हारा नाम स्मरण करते रहते हैं। उन व्यक्तियों को ही नाम का आनंद महसूस होता है जिन्हें ये नाम अमर, नाम रूपी अमृत प्राप्त होता है। वे प्रभु हरि, जो व्यक्ति तुम्हारे ना, हरि नाम स्मरण में लगे हैं, वे सदा फलते फूलते रहते हैं।
साऊ प्राणी तिन्ना लगा जिन्ना अमृत पाया, नामी तेरे जोई राते नित चढ़ी सवाया। हे प्रभु जी, जब तक एक तुम्हारे साथ में मेल मिलाप नहीं करता, तब तक कोई भी धर्म या कोई भी संयम अपनाना बेकार है। तुम्हारी गुण स्तुति की वाणी आत्मिक जीवन की दाता है। वह समय अत्यंत सुहावना लगता है जब तेरा नाम स्मरण किया जाता है। इको कर्मो धर्मो ना होई, संजमो जामी ना एको पछाना, वक्तो सुहावा सदा तेरा अमृत तेरी बानी। हे प्रभु जी, मैं तेरे सत्य स्वरूप नाम पर बलिहार हूं। तुम्हारा राज्य अनश्वर है। हे प्रभु जी, तुम्हारा राज्य शाश्वत है, ये कभी भी नष्ट नहीं हो सकता। हूं बलहारी सच्चे नामे, राजू तेरा कबू ना जावे, राजो ना तेरा सदा निश्चलो, एहो कबू ना जावे। चाकरू ता तेरा सोई होवे, जोई सहजी समावे, दुश्मन ता दुख ना लगे, मूले पापी नेड़ी ना आवे, हूं बलिहारी सदा होवां एक तेरे नामे। वही मनुष्य तुम्हारा वास्तविक भक्त सेवक है जो आत्मिक स्थिरता में टिका रहता है। कोई शत्रु, कोई दुख उस पर प्रभाव नहीं कर सकता, कोई पाप उसके निकट नहीं आ सकता। हे प्रभु जी, मैं सदा तुम्हारे नाम पर बलिहार जाता हूं। हम बलिहारी सदा हुआ एक तेरे नामा। जुगै जुगंतरी भगत तुम्हारे, कीर्ति करी स्वामी तेरे द्वारे, जपी ना साचा एक मुरारे, साचा मुरारे तामी जापी, जामी मन्नी वसावे। भरमो भुलाया तुझी किया, जामी ऐ चुकावे, गुर प्रसादी करो कृपा ले जम्मू उबारे, जुगा जुगंतर भगत तुम्हारे। हे प्रभु जी, हर एक युग में तुम्हारे भक्त मौजूद रहे हैं जो तुम्हारे द्वार पर तुम्हारी गुण स्तुति करते हैं, जो सदा तुम्हें सत्य स्वरूप प्रभु को स्मरण करते हैं। हे मुरारी जी, हे प्रभु जी, तुम सत्य स्वरूप को वे तब ही जप सकते हैं जब तुम आप उनके मन में अपना नाम बसाते हो।
नदरी करी ता साचो पछाना, साचो पछाना तामी तेरा जामी आपी बुझावे। जपी ता साचा एक मुरारे, जुगै जुगंतर भगत तुम्हारे, कीर्ति करी स्वामी तेरे द्वारे। साचा मुरारे तामी जापी, जामी मन्नी बसावे। भरमो भुलावा तुझी किया, जामी ऐ चुकावे। हे प्रभु जी, तुम सत्य स्वरूप को वह तब ही जप सकते हैं जब तुम आप उसके मन में अपना नाम बसाते हो, जब तुम उसके मन से माया जन्य दुविधा मिटाते हो जो तुमने स्वयं पैदा की है। हे प्रभु जी, हे मुरारी जी, गुरु कृपा द्वारा तुम अपने भक्तों पर कृपा करते हो और उन्हें यमराज से बचा लेते हो। हर एक युग में ही तुम्हारे भक्त सेवक मौजूद रहे हैं। गुर प्रसादी करूं कृपा लेहूं जम उबारे, जुगै जुगंतरी भगत तुम्हारे। ਵੱਡੇ ਮਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਅਲਖ ਪਾਰਾ, ਕਿਉ ਕਰੀ ਕਰੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹਉ ਆਖੀ ਨਾ ਜਾਣਾ। ਨਦਰੀ ਕਰੀ ਤਾ ਸਾਚੋ ਪਛਾਨਾ, ਸਾਚੋ ਪਛਾਨਾ ਤਾਮੀ ਤੇਰਾ ਜਾਮੀ ਆਪੀ ਬੁਝਾਵੇ। ਦੁੱਖ ਭੁੱਖ ਸੰਸਾਰੀ ਕੀਆ ਸਹਿਸਾ ਇਹੋ ਚੁਕਾਵੇ। ਬਿਨਵੰਤੀ ਨਾਨਕੁ ਜਾਈ ਸਹਿਸਾ ਬੁੱਝੇ ਗੁਰ ਵਿਚਾਰਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬੂ ਆਪੀ ਅਲਖ ਅਪਾਰਾ। हे मेरे महान अदृश्य अनंत स्वामी, मैं किस प्रकार तुम्हारी विनती करूं? मुझे तो विनती करनी भी नहीं आती। यदि तुम आप कृपा दृष्टि करो तभी मैं तुम्हारे सत्य स्वरूप नाम के साथ मेल कर सकता हूं। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਅਲਖ ਪਾਰਾ, ਕਿਉਂ ਕਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹਉ ਆਖੀ ਨਾ ਜਾਣਾ, ਨਦਰੀ ਕਰੀ ਤਾ ਸਾਚੂ ਪਛਾਨਾ। तुम्हारा सत्य स्वरूप नाम मैं तभी पहचान सकता हूं यदि तुम स्वयं मुझे ये सूझ दो। जब तुम मेरे मन में मन से माया की तृष्णा तथा उससे उपजने वाले दुखों का भय दूर करो, जो कि जगत में तुमने स्वयं पैदा किए हुए हैं। नानक जी प्रार्थना करते हैं कि जब मनुष्य गुरु के ज्ञान का सार समझता है तो उसका भय दूर हो जाता है और उसे विश्वास हो जाता है कि अगोचर एवं अनंत प्रभु स्वयं सर्वोपरि मालिक है।
विनवंती नानक जाई सहसा बुझे गुर बिचारा, वड्डा साहिब है आपी अलख अपारा। तेरे बंके लोइन दंत रिसाला, सोने तक जिन लमड़े वाला, कंचन काया सोने की टाला, सोवन टाला कृष्ण माला, जप्पू तुलसी सहेलियो, जम द्वारे ना ओई खड़िया, सिख सुनहु महेलियो, हंस हंसा बग बगा ले मन की जाता, बंके लोइन दंत रिसाला। हे प्रभु जी, तुम्हारे नयन बांके हैं, दांत सुंदर हैं, नाक आकर्षक है, तुम्हारे केश लंबे हैं। जिन जीवों में सुंदरता दृष्टिगत है वह तुम्हारी ही कृपा का परिणाम है। तेरे बंके लोइन दंत रिसाला, सोने नकर जिन लमड़े वाला, कंचन काया सोइन की टाला। हे प्रभु जी, तुम्हारा शरीर सोने जैसा शुद्ध निरोग एवं सुडोल है, मानो सोने में ही ढला हुआ है। हे सखियो, तुम उस परमात्मा हरि के नाम की माला जपो जिसका शरीर निरोग तथा सुगठित है और मानो सोने में ढला हुआ है। हे सहेलियो, मेरी शिक्षा सुनो। हरि प्रभु का नाम जपने से तुम उस यमराज के द्वार पर खड़ी नहीं रहोगी। प्रभु भक्तों के मन से विकारों का मैल उतर जाता है और नाम स्मरण के प्रभाव से जीव पाखंडी बगलों से श्रेष्ठ हंस बन जाता है। इसलिए उस प्रभु के सुंदर नेत्र हैं, सुंदर दांत हैं। हंस हंसा बग बगा लहे मन की जाला, बंके लोइन दंत रिसाला। तेरी चाल सुहावी मधुराड़ी बानी, कहु कनी कोकिला तरल जुआनी, तरला जवानी आपी पानी, इछ मन की पुरिये सारंग जी पगु तरे ठिसी ठिमी, ठिमी ठिमी आपी आपू सदरिये। श्री रंग राती फिरे माती उदको गंग बाणी, बिनवंती नाकू दास बिनवंती नानकु दासु हरि का, तेरी चाल सुहावी मधुराड़ी बानी।
हे प्रभु जी, तुम्हारी चाल मन को सुख देने वाली है। तुम्हारी बोली मीठी मीठी मन भावन है। तुम्हारी ही उत्पादित कोयलें मीठी वैराग्यमय वाणी में बोल रही हैं और तुम्हारे द्वारा उत्पादित चंचल यौवना मदमत सुंदरियाँ हैं। यह चंचल यौवन प्रभु ने स्वयं उत्पन्न किया, उसे स्वयं ही इसका पैदा करना भला लगा। इस प्रकार उसने स्वयं ही अपनी इच्छा पूर्ण की। प्रभु स्वयं ही मस्त हाथी के समान मटक मटक कर चरण रखता है। वह स्वयं ही अपने आप को मदमत कर रहा है। प्रभु कृपा से ही कोई जीव रूपी स्त्री उस लक्ष्मीपति के प्रेम में रंगी हुई मदमत फिरती है। उसका जीवन ऐसा पवित्र हो जाता है जैसे गंगा का पानी। हरि का दास नानक जी प्रार्थना करते हैं कि हे प्रभु जी, तुम्हारी चाल सुहावनी है और तुम्हारी बोली मीठी है। श्री रंग राती फिरे माती उदको गंगवानी, विनवंती नानको दासु हरि का, तेरी चाल सुहावी मधुराड़ी बानी।